आप सभी को RaMo का नमस्कार। Apttrix की क्लासेस योर लर्निंग एक्सपर्ट में आपका हार्दिक स्वागत है। आज ब्लॉक जीरो के कैलकुलेशन स्किल का जो मॉड्यूल है ब्लॉक जीरो, इसमें हम addition skills सीखेंगे, नंबरों को जोड़ने की कला। आप सोच रहे होगे नंबरों को जोड़ने की कला की क्या ज़रूरत है, ये तो आपको पहले से मालूम है। कुछ नई चीज़ें जाननी है और ये भी जाननी है कि कहाँ कहाँ इंप्रूवमेंट करना है। तो इसका जो सब टॉपिक है उसका नाम क्या है कि मास्टरिंग टू Digit Addition. दो अंकों की जो संख्याओं का योग है उसको कैसे मास्टर किया जाए। मास्टर वर्ड यहाँ पर मैंने बहुत केयरफुली लिखा है। मास्टर का मतलब मतलब ये होता है कि ये आपकी स्किल का पार्ट होना चाहिए। जैसे आपके लिए 15 प्लस 12 क्या होता है, 27। इन दो Digit के नंबर को ऐड करना आपके लिए आसान है, नेचुरली आप इसको बोल पाते हो बिना कोई एक्चुअल Addition ऑपरेशन परफॉर्म किए हुए। ये है आपकी addition स्किल। लेकिन अगर मैं वही आपको दो नंबर ऐसे दूं कि 89 प्लस 76 आपको करना है, तो वो जो कैलकुलेशन है आपकी वो आपको 165 लाने में थोड़ा वक्त लगेगा कि 89 प्लस 76 जो आपका है वो 165 होता है, वो थोड़ा सा वक्त ले सकता है। तो जैसे आपके लिए 5 प्लस 7 12 है, जैसे आपके लिए 11 प्लस 12 23 है, ऑटोमेटिकली दिमाग में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ऐसे ही आपके हर दो Digit के नंबर्स के सम दिमाग में आने चाहिए, तब आप दो Digit के नंबर्स के सम के मास्टर कहलाओगे। और इसकी नीड क्यों है? कंपटीशन में अगर आपको ये चीज़ आती है तो आप ऑलरेडी रेस में बहुत आगे हैं। इस लेसन में मैं बहुत डिटेल में addition skills पे फोकस करूंगा और वन बाय वन मैं आपको बताने वाला हूं कि ये क्यों ज़रूरी है और कैसे इसको इंप्रूव करने की ज़रूरत है। आपके जहन में बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे। पहला सवाल यह आ रहा होगा कि मुझे नंबरों को जोड़ने की स्पीड बढ़ाने की ज़रूरत क्या है। आसपास जितने भी लोग मुझे दिखाई देते हैं या स्टूडेंट दिखाई देते हैं उनकी स्पीड वैसी ही है जैसे मेरी है, तो मैं क्यों अपनी Addition स्पीड को बढ़ाऊं? तो मैं आपसे कुछ शब्द बोलना चाहता हूं कि एक्चुअली आपकी जो Addition की स्पीड है ये कुछ वैसी है जैसे क्लास टेंथ में थी, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट उसमें है नहीं। उसी स्पीड से आप भी उन नंबर्स को ऐड करते हो एक एक नंबर एक साथ लेके, ठीक है। मैंने आपको चार नंबर लिख दिए, 12, 89, 76, 48 लाइक दैट। आप ऐसे करोगे 2 प्लस 9 प्लस 6 प्लस 8 कैरी आएगा, फिर ऐसे लेफ्ट राइट करोगे। ये ऐसे ही टेंथ में भी ऐड करते थे, ऐसे ही एट्थ में भी ऐड करते थे। तो आपकी जो Addition स्पीड है वो वहीं अटकी हुई है। आप खुद तो बड़े हो गए लेकिन Addition स्पीड में कोई अंतर आया ही नहीं। इसमें एक बदलाव की ज़रूरत है। अगर थोड़ा सा इस पर काम किया जाए तो ये स्पीड बहुत बेहतर हो सकती है। ये मेरा फोकस है, ये बताना आपको कि इसको बेहतर क्यों करना है। दूसरा देखिए, Addition ऑपरेशन जो होता है, जो जोड़ का ऑपरेशन है, ये सबसे बेसिक ऑपरेशन है। अगर आपने इस ऑपरेशन में अपनी एक्सपर्टाइज डेवलप करी, आपने इसको मास्टर कर लिया, बाकी सारी कैलकुलेशन अपने आप आसान हो जाती हैं। चाहे आप डिवीजन की बात करो या मल्टीप्लिकेशन की बात करो, वो in a way they can be converted into addition. मतलब उनको हम अल्टीमेटली Addition के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। ब्रेक करके जब आप डिवाइड करते हो तो कहते हो समथिंग इंटू समथिंग इतना आएगा, फिर इतना रिमाइंडर बचेगा। तो समथिंग इंटू समथिंग क्या है? वो भी एक तरह का Addition ऑपरेशन है कि अगर मैंने आपसे कहा कि 12 इंटू थर्टीन है तो इसका मतलब होता है 12 को 13 टाइम्स ऐड करना, ठीक है। यही तो आपको दे रहा है ना 12 इंटू थर्टीन। तो जो भी मैथमेटिकल ऑपरेशन आपको मालूम है, प्लस माइनस इंटू डिवीजन, ये सारे अल्टीमेटली इनका जो बेस है वो Addition है। तो अगर आपकी Addition के स्किल, जोड़ने की जो skills हैं वो बेहतर हैं, मैं उस स्किल की बात नहीं कर रहा हूं जो आपको क्लास एट्थ और टेंथ में आते थे और वही आ जाता है, ठीक है, बल्कि नेचुरली अपने डोमेन को एक्सपैंड करना, आपकी जो एबिलिटी है सिंगल Digit नंबर्स को ऐड करने की, उसको कहीं ना कहीं कन्वर्ट करके टू Digit नंबर्स तक ले जाना, यानी दो Digit के कोई भी दो नंबर अगर मैं आपको प्रोवाइड करूं तो आप ऑटोमेटिकली उन नंबर्स का सम निकाल पाएं। ये प्रोसेस जितना जल्दी तेज होगा, जितना बेहतर आप इसमें हो जाओगे, आपकी कैलकुलेशन उतनी ही आसान हो जाएगी। फिर बात आई, चलो ठीक है, समझ गए कि क्यों सीखना है, लेकिन कैसे सीखें, प्रोसेस क्या है फास्टर Addition का, नंबरों को जोड़ने का तेज प्रोसेस है क्या आखिर, और कैसे अपने आप को उसमें ट्रेन करें। फिर बात आई कि प्रैक्टिस कैसे करें। प्रोसेस बहुत छोटा है, मैं आपको सिखा दूंगा, लेकिन फिर उसकी प्रैक्टिस कैसे की जाए वो भी मैं आपको बताऊंगा। फिर एक यहाँ पर बात लिखी हुई है कि डेली कैलकुलेशन रिचुअल आपको करने को मैं बताऊंगा। आपकी अपनी तैयारी में हर दिन जब तक आप प्रिपरेशन कर रहे हो, एक 15 मिनट का टाइम, उसमें से 10 से 15 मिनट का टाइम, 10 टू 15 मिनट्स का टाइम जो है आप अलग से निकालोगे एक डेली कैलकुलेशन रिचुअल के लिए। ये बहुत ज़रूरी है। आप लोग कैलकुलेशन को बहुत ज़्यादा इग्नोर करते हैं। आपको लगता है कैलकुलेशन तो मुझे आती है, या फिर कैलकुलेशन के नाम पे आप वैदिक मैथमेटिक्स सीखते हैं जिनकी ज़रूरत नहीं पड़ती एग्जाम में। वो बहुत सारे रूल्स हो जाते हैं, वो एग्जाम में आप spontaneously under time limit pressure नहीं लगा पाओगे। लेकिन जब बात होती है किसी चीज़ को स्किल बनाने की, मैं बात कर रहा हूँ दो नंबरों को तेज जोड़ना सीखना है, टू Digit के नंबर्स को, ये जब स्किल आपका बन जाएगा आपकी कैलकुलेशन हर जगह इंप्रूव हो जाएगी। इसलिए मैं शुरुआत कर रहा हूँ Calculation स्किल की सिंपल टू Digit Addition से। तो ये रिचुअल भी मैं आपको बताऊंगा क्या करना है, और इस रिचुअल में जो जो चीज़ें आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। फिर एक चीज़ और मैं बताता हूं आपको कि इस प्रोसेस को जो मैं आपको सिखाने जा रहा हूं, ठीक है, सिखाने जा रहा हूं या बताने जा रहा हूं, इस प्रोसेस को अगर आप उठा के दस हजार लोगों को बता दो, प्रोसेस बता दो बस, उसमें से 99.99% लोग इस प्रोसेस को ठीक से फॉलो नहीं करेंगे। तो क्या होगा, उनकी Addition स्किल में इंप्रूवमेंट नहीं होगा। यानी वन आउट ऑफ टेन थाउजेंड लोग अपनी Addition स्किल को इम्प्रूव कर पाते हैं। तो आप कह रहे होगे कि फिर तो ये तो बहुत कम नंबर है, हमारे यहाँ हमारा इंप्रूवमेंट कैसे होगा? ठीक है, अगर दस हज़ार में कोई एक ही कर पाएगा तो हमारा इंप्रूवमेंट कैसे होगा कैलकुलेशन में? देखिए, इंप्रूवमेंट क्यों इतना कम होता है, क्योंकि लोग उस प्रोसेस को फॉलो ही नहीं करते हैं। तो मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि सक्सेस रेट लो होने का रीज़न है प्रोसेस फॉलो नहीं हो रहा है। अगर आपको मसल्स बिल्ड करनी है, जिम आप जा रहे हो, तो आप एक दिन में जाके मसल्स बना पाओगे, दो दिन में जाके बना पाओगे? रेगुलरली आपको उस पर्टिकुलर मसल्स के लिए स्ट्रेंथ एक्सरसाइज करनी पड़ती है और टाइम देना पड़ता है, तब जाके आपकी मसल में एनहांसमेंट होता है, इंप्रूवमेंट होता है। तो यहाँ होता क्या है, लोग जोश में इस प्रोसेस को शुरू तो करते हैं। इस प्रोसेस में मेरा रोल कम है, मैं आपको छोटी-छोटी बातें हैं जो बता दूंगा, लेकिन आपका रोल बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वो प्रोसेस आपको काफ़ी लंबे टाइम तक फॉलो करना है, अपनी तैयारी में लगे रहना है उस प्रोसेस में, और वो चीज़ें लोगों से हो नहीं पाती है। दस दिन में सरेंडर, पंद्रह दिन में सरेंडर, एक महीने में सरेंडर, डेढ़ महीने में सरेंडर, दो महीने में सरेंडर, क्योंकि रिजल्ट चाहिए तुरंत, तुरंत रिजल्ट इसमें आएगा ही नहीं। तो मैं आपसे क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप इस प्रोसेस को, क्योंकि मोस्ट लाइकली क्या है, आप इस प्रोसेस को शुरू करोगे और छोड़ दोगे, पर अगर आप हमारे यहाँ पढ़ रहे हैं तो मेरी ये जिम्मेदारी है मैं आपको बताऊं कि ये प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है, ये किसी भी टॉपिक से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कैलकुलेशन तो हर टॉपिक में इस्तेमाल होना ही होना है। बेहतर कैलकुलेशन स्पीड का मतलब आपके पास एग्जाम में ज़्यादा टाइम है क्वेश्चंस को टैकल करने के लिए, ठीक है, क्योंकि हर पर क्वेश्चन में आप कुछ ना कुछ टाइम कैलकुलेशन के फ्रंट में बचा लेंगे। मेरी एक बड़ी स्किल है, मैं आपको बताऊंगा, मेरी Calculation skills, ठीक है। तो मुझे कैलकुलेशन से डर नहीं लगता है। आप कैलकुलेशन से डर ही इसीलिए जा, जा, जाते हो क्योंकि ना तो आपको कैलकुलेशन का सही तरीका मालूम है और ना ही आपको आपकी जो बेसिक कैलकुलेशन है वो स्ट्रांग है, वो स्ट्रांग नहीं है। तो यही वही मैं शुरुआत कर रहा हूँ आपसे। तो ये बता के आपको कि दस हज़ार में से केवल एक आदमी जो है इसको मास्टर कर पाता है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आप में से सारे लोग इसको मास्टर करेंगे, ठीक है। ये मेरी आपसे उम्मीद है। तो मेरी उम्मीदों पे खरा उतरने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल प्रोसेस फॉलो करना है। एक कमिटमेंट लेनी है कि ये तो मैं करूँगा या करूँगी। अगर आपने कमिटमेंट ले ली तो आप हमारे यहाँ पढ़ने वाले सारे स्टूडेंट्स की कैलकुलेशन इंप्रूव हो सकती है, हंड्रेड परसेंट आप बना सकते हो उसको। लेकिन मैंने बता दिया कि सक्सेस रेट इसका नॉर्मल पॉपुलेशन में क्या है, ठीक है। तो इसलिए उम्मीद करता हूँ आप लोग मेरी बातों को ध्यान से सुन के इसको ज़रूर से ज़रूर फॉलो करेंगे, ठीक है।
चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, let me show you something. तो बिफोर मैं कुछ आपको बताऊं, मैं कुछ आपको दिखाना चाहता हूं, ठीक है। मैं कुछ नंबर्स लिखने जा रहा हूं और फिर उन नंबर्स को सम करूंगा। वो नंबर्स मैं रैंडमली लिखूंगा, ठीक है, क्योंकि स्लाइड पे तो कुछ है नहीं, तो मैं रैंडमली आपके सामने वो नंबर्स लिख के उनको सम करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। और फिर आपको देखना है कि ऐसे ही आपको भी सम करना है, और ये पॉसिबल है। मेरी भी कैलकुलेशन स्पीड ऐसा नहीं था कि पहले से ही बहुत अच्छी थी, ठीक है, मैं भी आपकी तरह करता था कैलकुलेशन, पर कभी ऐसा लगा कि इसको बदलाव करने की ज़रूरत है, इसको मैं स्पीड अप कर सकता हूँ। जो परसेप्शन लोगों का है कि मेरी कैलकुलेशन स्पीड ठीक है, वो इसीलिए है क्योंकि बाकी आप आसपास के लोगों को देख के आपको लगता है कि इतना बहुत है, लेकिन उसको इम्प्रूव किया जा सकता है। तो चलिए उस पर काम करते हैं और मैं कुछ नंबर्स को लिख के आपको ऐड करके दिखाता हूँ। तो मैं नंबर्स रैंडमली लिखूंगा और फिर उनको ऐड करेंगे, ठीक है। तो मैं नंबर लिख रहा हूँ, 56 लिख दिया, पहला नंबर मान लिया, 79 लिख दिया, फिर रैंडमली 38 लिख दिया, फिर मैंने 47 लिख दिया, फिर मैंने 89 लिख दिया, फिर मैंने 26 लिख दिया, फिर मैंने 97 लिख दिया, फिर मैंने 86 लिख दिया, 73 लिख दिया, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10 नंबर लिखते हैं, फिर मैंने 48 लिख दिया। अब देखिए मैंने इतने नंबर्स आपके सामने लिखे हैं, 10 नंबर्स लिखे हैं, ठीक है। अब मैं इनको सम करने जा रहा हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको कैसे क्विकली सम किया जा सकता है। देखिए 56 को अगर आप 79 से ऐड करेंगे तो आपको 135 मिलेगा, 135 को 38 ऐड करोगे तो आपको 173 मिलेगा, 173 में अगर आपने 47 ऐड किया तो आपको 220 मिलेगा, 220 में 89 ऐड किया तो आपको 309 मिलेगा, 309 में 26 ऐड किया तो आपको 335 मिलेगा, 335 में 97 अगर आपने ऐड किया तो 432 मिलेगा, 432 में 86 अगर आप ऐड करोगे तो आपको 518 मिलेगा, 518 में 73 अगर आप ऐड करोगे तो 591 मिलेगा, और इसमें अगर आपने 48 ऐड किया तो आपको 639 मिलेगा, ठीक है। चेक कर लेना सही है कि नहीं है, ये सही होगा ही। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ठीक है, कि ये कैलकुलेशन मैंने किस कंडीशन में करी है। ये कैलकुलेशन करते समय मेरे सामने एक कैमरा है, ठीक है। मुझे इस बात पे भी ध्यान देना है कि मेरी साउंड जा रही है कि नहीं जा रही है, ठीक है। मैं आपके लिए एक लेसन रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मतलब मेरा दिमाग कई जगह बटा हुआ है, आप ये देखना ध्यान से। फिर भी मैं इसको इतना तेज क्यों ऐड कर पा रहा हूँ, आपको पता है, क्योंकि मेरे लिए ये सम फाइव प्लस सेवन ट्वेल्व जैसा ही है। जैसे आप कहते हो फाइव प्लस सेवन ट्वेल्व, वो आप भी गलत नहीं करोगे। अगर आप एक रिकॉर्डिंग कर रहे हो, बैठ जाइए, फाइव प्लस सेवन बोलना ट्वेल्व ही आएगा, ठीक है। गलत नहीं कर पाओगे आप, क्योंकि वो आपकी स्किल का पार्ट है। तो ये आपको बिल्कुल मेस्मराइजिंग, अमेजिंग, ऑसम कुछ भी लग सकता है, ठीक है। वो इसलिए लग रहा है क्योंकि आपका जो नॉर्मल कैलकुलेशन का दायरा है ये शायद उससे बहुत ऊपर है, ठीक है। तो एक नॉर्मल सर्कमस्टांस की अगर मैं बात करूं, मैंने अपने आप को टेस्ट किया हुआ है कि अगर आप मुझे 10 दो Digit के नंबर दे दो और मैं कहूं कि if I am on my best levels कि मुझे इसको कैलकुलेट करना है, इसका सम निकालना है, तो मुझे 6 सेकंड के आसपास लगते हैं, ठीक है। 10 नंबर्स का सम 6 सेकंड। मैं आपको कह रहा हूं आपको 6 सेकंड के लेवल तक आने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। आप कम से कम इसको 15 सेकंड तक ले आओ, अगर आप इसको 15 सेकंड तक ले आते हो ना, आपको मैं बता रहा हूँ कंपटीशन में आप ऑलरेडी आगे निकल गए सबसे, आपको कुछ सोचना ही नहीं है, आप ऑलरेडी आगे निकल गए हो, ठीक है। आप इस स्पीड को अटेंड करने की कोशिश मत करो, मैं कह रहा हूँ मत करो, आप कम से कम 15 सेकंड ले आओ। तो आपको करना क्या है, आप पहले अभी टेस्ट करना कि आप जो सिंगल डिजिट Addition करते हो उसमें आपको 10 नंबर्स को सम करने में कितना टाइम लगता है, देखना जाके। जब आपको वो टाइम पता चल जाए और आप देखना कि आप कितना दूर हो, तो फिर आपको क्या करना है, आपको ये 15 सेकंड का टारगेट करके आगे बढ़ना है, धीरे धीरे करके इसको कम करना है, मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। चलो इस नंबर को रिवर्स ऑर्डर में भी सम कर लिया जाए, ठीक है। तो 48 73 आपका कितना हो गया, 121, 121 और 86 आपका हो गया 207, 207, 97 आपका हो गया 304, 26 मिला दिया आपने 330 हो गया, ये 89 आपने मिला दिया 419 हो गया, 47 मिला दिया 466 हो गया, इसको आपने मिला दिया ये 504 हो गया, 79 आपको मिलाया 583 बना, 56 आपने ऐड कर दिया 639 हो गया, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पर कर भी रहा था, मैं बोल भी रहा था, तो थोड़ा टाइम ज़्यादा लग रहा है, मे बी आप कैलकुलेट करना कितने सेकंड मुझे लग रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये पॉसिबल है, ठीक है। मैं कह रहा हूँ कि मैं भी इंसान हूँ, मैं बोला मैंने मेरी कैलकुलेशन भी आपके जैसी थी, लेकिन एक प्रोसेस फॉलो करने के बाद ही, और वो प्रोसेस ऐसा नहीं कि मैंने क्रिएट किया है, मैंने भी इस प्रोसेस को कहीं ना कहीं सुना, लेकिन मैंने वही बोला ना कि 10,000 में से एक आदमी इसको मास्टर कर पाता है, ठीक है। लेकिन मैंने उस प्रोसेस पे काम किया। ये प्रोसेस हर जगह पढ़ाया जाता है, जो भी बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। CAT एस्पिरेंट्स पढ़ते हैं सारे, सारे कोचिंग्स में ये चीज़ें बताई जाती हैं CAT एस्पिरेंट्स को। इस सेगमेंट में शायद नहीं बताई जाती होंगी एसएससी एस्पिरेंट्स के लिए, बट CAT सेगमेंट में तो ये सबको मालूम होता है। बुक्स में भी ये मेथड दिए होंगे आपको कि कैलकुलेशन कैसे करनी है, बट इस प्रोसेस को लोग फॉलो ही नहीं करते, इसलिए प्रॉब्लम है। तो अगर आपको यहाँ कुछ ऑसम लग रहा है, कुछ अमेजिंग लग रहा है, आपको यही सोचना है कि ये पॉसिबल है, ये कर सकते हो आप, ठीक है। मैं तो कह रहा हूँ कि मेरे को टाइम अगर मिलेगा तो मैं कोशिश करूँगा मैं इसको और जल्दी करूँ, ठीक है। अपनी स्पीड्स को बढ़ाने में बुराई क्या है। तो मैं कह रहा हूँ अभी वक्त नहीं मिल रहा है, थोड़ा प्रैक्टिस नहीं कर पा रहा हूँ, ये तो मैं अब कभी Addition को प्रैक्टिस नहीं करता हूँ, वो प्रोसेस खत्म हो गया, एक बार चलाया 3-4 महीने बाद खत्म हो गया वो प्रोसेस, ठीक है। उसके बाद तो अब जब भी सम आते तो मैं उनको तेज़ से कर लेता हूँ, लेकिन अगर मैं इस पर और काम करूँ तो मैं शायद और तेज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं कि ये इतना नेचुरल हो गया है ये आउटकम मेरे लिए, वही five plus seven twelve type का हो गया है कि नंबर्स को ग्लांस करके मुझे 56 को 56 पढ़ना नहीं पड़ता है, ठीक है। वो विजुअली 56 दिख रहा है 79, तो इस तरह से प्रोसेसिंग भी फास्ट होती है। तो आप अपने को लिमिट मत करो, अपनी एबिलिटीज़ को लिमिट मत करो, अपने पर विश्वास रखो। दूसरों को देख के आप नॉर्मलसी मत समझो कि वो भी ऐसा कर रहा है तो यही नॉर्मल है, ठीक है। टीचर भी तो स्लो ही करते हैं तो वही नॉर्मल है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इसको समझ पाएंगे और इस पर काम करेंगे तो कुछ इस तरह का रिजल्ट आपको मिल सकता है। मैंने बोला कि आप 6 सेकंड टारगेट मत करो, आप 15 सेकंड का टारगेट लेके लेकिन चलो ना, 15 मिनट का रिचुअल रोज करना है और उसके बारे में फिर मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि वो कैसे करना है, किस तरह से आप इसको इम्प्रूव करोगे, ठीक है।
तो देखिए अब मैं आपको समझाता हूं कि इसका प्रोसेस क्या है। देखिए प्रोसेस बहुत आसान है। पहली बात तो ये है कि शुरुआत आप कैसे करोगे, धीरे धीरे नेचुरल हो जाएगा। पहले तो सबसे मुश्किल टास्क है कि इसको शुरू करना, बहुत रेजिस्टेंस होता है, क्योंकि जब आप शुरू करोगे तो आपको लगेगा कि आप नेचुरली तेज करोगे अगर करते हो तो। जब इसको शुरू करोगे तो आप थोड़ा स्लो हो जाओगे। जैसे मैं आपसे दो नंबर दे रहा हूं कि 56 प्लस 79 निकाल दो, आप कैसे करते हो? आप कहोगे 9 और 6, 9 और 6 15 होता है, फिर आप कहोगे 1 कैरी हो गया तो ये 6 और 7 13 हो गया, ठीक है। आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा अगर वन डिजिट वन डिजिट ऐड करोगे आप, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपसे अभी कहूँ कि एक काम करो, सिंगल डिजिट के बारे में मत सोचो, आप सीधे इसको डबल डिजिट की तरह डायरेक्ट ऐड करो, तो उसका जो प्रोसेस होगा वो ये होगा कि आप कहोगे 56 करोगे पहले, प्लस 9 पहले करोगे, मतलब यहाँ 56 लिया पहले आपने और इसमें ये इसका यूनिट डिजिट 9 जोड़ दिया, तो ये आपका कितना बना 65, फिर आपने इसमें 70 ऐड कर दिया 135, समझ रहे हो आप? तो ये दो नंबरों को जोड़ने का जो प्रोसेस, मेंटल प्रोसेस है वो ये है, ये आपको फॉलो करना है, ये मेंटल प्रोसेस आपको कहीं ना कहीं फॉलो करना है। ये आप नेचुरली करते हो 9 6 15 5 7 12 एंड 1 13, ये आपको ऑलरेडी आता है, ठीक है। और ये अभी आपको फास्ट लगेगा, जब आप शुरुआत करोगे तो आपको ये लगेगा कि ये स्लो है। मैं आपको एक ही बात बोलूंगा, इसका ध्यान रखना फिर, ठीक है, जो मैंने अभी किया है आपके लिए, जो मैंने आपके लिए अभी किया है इसका ध्यान रखना कि क्या आप सिंगल डिजिट नंबर्स को ऐड करके इतना तेज कर पाओगे? कभी नहीं कर सकते हो। इसका डबल टाइम दे दो तो भी नहीं कर पाओगे आप, ठीक है। तो इसलिए उसको तो बदलना है। तो रेजिस्टेंस है शुरू में, जब आप इन दोनों नंबर्स को ऐड करोगे ना तो आपको लगेगा कि डबल डिजिट को सीधा जोड़ने में ना मुश्किल हो रही है। डरना मत, बचपन में जब आप पैदा हुए थे तो चलना जब आपने शुरू किया था ना तो पहली बार में नहीं चल गए थे, उठे थे, गिरे थे, फिर गिरे थे, बार बार गिरे थे, पर कोशिश जारी रही तो आप अल्टीमेटली यू स्टार्टेड, है ना, कि आपने वॉक करना सीखा। ये वही प्रोसेस है। आपको लगेगा कि आप स्लो हो गए हो, सिंगल डिजिट एडिशन तो तेज चल रहा है, आपके लिए चल रहा है ना, आप उससे कंपेयर कर रहे हो, लेकिन आपको कंपेयर तो यहां से करना है जो मैंने कराया आपको, ठीक। तो फिर आपको समझ में आएगा कि नहीं, इम्प्रूवमेंट तो करना पड़ेगा, इम्प्रूवमेंट करना पड़ेगा। तो ये प्रोसेस शुरू करोगे कम से कम, आप अपनी बाकी कैलकुलेशन जैसे भी करना है करो, पर कम से कम इस प्रोसेस को स्टार्ट करो और लगातार करोगे तो चेंज जरूर आएगा। अब मैंने कुछ भी नया नहीं बता रहा हूँ आपको, मैं कह रहा हूँ कि आपके सामने अगर कुछ नंबर लिखे हैं तो उनको शुरू में ऐड करने की कोशिश शुरू करो। डिले होगा, लंबा लगेगा प्रोसेस, जैसे सिक्स वन थर्टी फाइव आ गया, अब वन थर्टी फाइव में फिर थर्टी एट को ऐड करना है, तो थर्टी एट को ऐड करने का प्रोसेस जो मेंटल होना चाहिए शुरू में, वन थर्टी फाइव प्लस एट आपका क्या हो जाएगा, ये आपका वन फोर्टी थ्री हो जाएगा, प्लस थर्टी आपका वन सेवेंटी थ्री हो जाएगा, ठीक है।
समझ रहे हो आप? तो ये प्रोसेस है जिससे आप मेंटली आप कम से कम कैलकुलेशन करने की आदत डालोगे, वो सिंगल डिजिट की आदत छूटेगी। बाद में पता है क्या होता है, जब आपकी, आप प्रोसेस में रहोगे, थोड़ा इसको काम करते रहोगे लगातार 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 लगातार, फिर ये रिएक्शन नेचुरल हो जाता है। ये वही कहानी है कि फाइव प्लस सेवन आपका ट्वेल्व होता है, तो एक टाइम था जब फिंगर्स पे काउंट करके निकालना पड़ता था कि फाइव निकाला एक हाथ में, फाइव सेवन दूसरे हाथ में, दोनों को मिला दिया, फिर काउंट किया तो ट्वेल्व निकला। आप कंपेयर करो आज तो आपको लग रहा होगा कितना इंप्रूव कर गए वहां से, कम से कम डायरेक्ट बोलते हैं फाइव प्लस सेवन ट्वेल्व होता है। ऐसे ही आपके लिए ये बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा कि भाई थर्टी फाइव और थर्टी एट सेवेंटी थ्री होता है, ठीक है। अगर उतना नॉर्मल नहीं भी होता है कम से कम, तो आप इस रिएक्शन के थ्रू कम से कम जल्दी कैलकुलेट तो कर सकते हो कि वन थर्टी फाइव प्लस एट आपका वन फोर्टी थ्री हुआ, प्लस थर्टी निकाला वन सेवेंटी थ्री हुआ, एटलीस्ट मेंटल कैलकुलेशन होने लगेगा। फिर ये जो डबल स्टेप प्रोसेस है इसका टाइम कम होने लगेगा, कम होने लगेगा, कम होने लगेगा, और विद प्रैक्टिस एक समय ऐसा आता है कि नेचुरल हो जाता है, ये टाइम ही खत्म हो जाता है, ठीक है। आपको thirty five plus thirty eight seventy three ये पहले से ही पता होगा, ये नेचुरल होगा, आपको कुछ नहीं करना है और आप सीधे वैल्यू रखोगे। तो यहाँ जो भी कैलकुलेशन हुई है, ठीक है, ये रिएक्शन नेचुरल बनाने के पहले आपको शायद इस फेज से गुजरना पड़ेगा जहां पर आप यही करोगे फिफ्टी सिक्स प्लस नाइन आपका सिक्सटी फाइव हुआ, प्लस आपका सेवेंटी हुआ, वन थर्टी फाइव हुआ। इस प्रोसेस से गुजरना है और इसी में स्पीड अप करते रहना है। साथ ही साथ कैलकुलेशन में आपको पेन नहीं उठाना है, जैसे मैंने कैलकुलेशन करी, मैंने पेन नहीं उठाया। अब देखिए नॉर्मली क्या होता है, कई बार डेटा इंटरप्रिटेशन लोगों को मुश्किल लगता है, डीआई में थोड़ी सी कैलकुलेशन आती है लोगों के लिए मुश्किल हो जाती है। वो मुश्किल सिर्फ इसलिए हो जाती है क्योंकि आप प्रोसेस को सही से फॉलो नहीं करते, ठीक है। डीआई में मुश्किल आपको सिर्फ इसलिए आती है क्योंकि आप कैलकुलेशन आपका स्लो है, कैलकुलेशन स्लो है तो आप एक छोटे से ऑपरेशन को परफॉर्म करने में बहुत टाइम लगाते हो। इस टाइम को अगर आप कम कर लो यहाँ पर तो आपको कभी दिक्कत नहीं आने वाली है, आपको डेटा इंटरप्रिटेशन भी बहुत आसान लगेगा। तो इसको जो भी बातें मैंने करी है इस तरह से आपको फॉलो करना शुरू करना है। अब मैं आता हूँ कि इसकी प्रैक्टिस करनी है तो कैसे करनी है, ठीक है। देखिए आपकी प्रैक्टिस के दो फेजेस हैं। पहला फेज आपको पता है कि अगर आपको लेट से मैं बोलूँ कि टेन नंबर्स को ऐड करना है, टेन टू डिजिट नंबर्स को ऐड करना है या सेवन टू डिजिट नंबर्स को ऐड करना है, तो पहला काम तो ये ना कि आपका जो रिएक्शन हो, ये जो दो नंबर मैंने आपके सामने लिखे थे उधर 56 प्लस 78 टाइप का कुछ था जो भी, ठीक है। तो जैसे ये नंबर आपने सम किया, इसका सम क्या आएगा, 134 आएगा। तो जब किन्हीं भी दो टू डिजिट नंबर्स को, दो अंकों की संख्याओं को जोड़ने का रिजल्ट आपके दिमाग में जल्दी आएगा तो 10 नंबरों को जोड़ने का रिजल्ट भी जल्दी आएगा, ठीक है। तो आपको प्रोसेस समझ में आया अल्टीमेटली क्या है कि अगर हमें पूरा टोटल 10 नंबरों को भी जोड़ के जल्दी रिजल्ट बताना है तो वो बेसिक ब्लॉक उसके क्या है कि दो दो नंबर्स का रिजल्ट जल्दी आना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका फेज़ वन है और इसके लिए आपको मैं एक थर्टी डेज प्लान दूंगा।
थर्टी डेज का प्लान दूंगा, वो आपको प्रॉपर फॉलो करना है। तो वो उसका फोकस क्या है, on addition of two numbers only, on addition of two numbers only, कि दो नंबर्स आपको दिए जाएंगे टू डिजिट के और उसका रिजल्ट आपको जल्दी से निकालना है। आपको दस नंबर का सम तुरंत नहीं करना है, पहले आपको छोटा सा स्टेप लेना है, बेबी स्टेप लेना है, धीरे धीरे करके आपका अपना दायरा बढ़ाना है। तो पहले तीस दिन कुछ भी नहीं करना है, आप दो नंबर्स को, जो दो डिजिट के नंबर्स हैं, दो अंकों के संख्याएं हैं, उनको जोड़ना है, उनका रिजल्ट जल्दी निकालने की कोशिश करनी है, ठीक है। ये करना है थर्टी डेज। फेज टू के बाद आएगा जिसमें थर्टी डेज के बाद की कहानी क्या है। थर्टी डेज की कहानी बाद की कहानी होगा जिसमें आपको लगातार चलते रहना है, इसकी कोई लिमिट नहीं रखी है मैंने, क्योंकि इसकी लिमिट है भी नहीं। मैंने बोला ना कि आप अपने टाइम को लगातार एडिशन की डिक्रीज कर सकते हो, तो keep it going till you are satisfied. इसको आपको लगातार करते रहना है जब तक आप सेटिस्फाई ना हो, संतुष्ट ना हो, ठीक है, कि हमें और कम करना है, हमें और टाइम कम करना है, करते रहो। इसमें क्या करेंगे हम, इसमें प्रैक्टिस का तरीका ये होगा कि आपको per day daily single setting में एक बार में पांच या उससे ज्यादा, फाइव और मोर, पांच या उससे ज्यादा दो डिजिट को नंबर्स को सम करना है। कितनी बार, मल्टीपल टाइम्स, ठीक है। मतलब मैंने आपको फाइव नंबर्स दे दिए, टू डिजिट के नंबर्स दे दिए और मैंने बोला इसको सम करो एक साथ, ठीक है। और ये प्रोसेस आपको कई बार करना है एक ही सिटिंग में, मतलब एक बार बैठे हो तो वही पंद्रह मिनट में सारा खत्म करना है, काइंड ऑफ कुछ, ठीक है। बार बार नहीं कि एक अभी कर लिया फिर एक शाम को करेंगे फिर एक दोपहर में करेंगे, ऐसा नहीं, एक सिटिंग में सारा करना है। तो एक बार क्या हो गया कि फाइव नंबर्स में मास्टरी हो गई, पांच नंबर आप आसानी से जोड़ पा रहे हो, फिर छह नंबर, फिर सात नंबर, फिर आठ नंबर, फिर नौ नंबर्स, फिर दस नंबर्स, दस पे रुक जाना, उससे ज़्यादा ज़रूरत है ही नहीं है। दस कर लोगे तो ग्यारह भी कर लोगे, बारह भी कर लोगे। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से अगर आप क्वेश्चंस आप देखोगे तो अगर आप दस नंबरों को तेजी से जोड़ सकते हो ना, दो डिजिट के नंबर्स को, आपको कुछ भी फिक्र करने की जरूरत नहीं, बहुत है उतना स्किल किसी भी लेवल के एग्जाम को निकालने के लिए। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ, ठीक। तो चलिए आपको दिखाते हैं, प्रैक्टिस करोगे तो कैसे करोगे। इस पे ये, ये जो शीट खुली हुई है आपको, जैसे आपको नंबर्स दिख रहे होंगे, कॉलम में दस नंबर्स दिख रहे हैं, रो में भी दस नंबर्स हैं, ठीक है। कॉलम में टेन नंबर्स, रो में भी टेन नंबर्स। आपको करना क्या है, आपको जैसे इस ग्रिड पे गए आप, इस ग्रिड को ध्यान से देखो, तो इस ग्रिड का मतलब ये है कि इसका जो रो में नंबर है, अगर आप इस रो में जाओगे तो नंबर क्या दिख रहा है आपको, ट्वेंटी टू, ठीक है। और यहां पर नंबर क्या दिख रहा है आपको, नाइन्टी फाइव, ठीक है। तो आप ध्यान से देखना, यहां आपका ट्वेंटी टू है, यहां आपका नाइन्टी फाइव है। तो ट्वेंटी, इस ग्रिड का मतलब हुआ नाइन्टी फाइव प्लस ट्वेंटी टू आपको निकालना है, ठीक है। तो आप ध्यान से कहोगे वन वन सेवन होता है। अब आपको अगर डाउट है कि मैं सही हूं मैं गलत हूं, बगल में ही आंसर भी दिया है, चेक कर लो जाके।
वन वन सेवन। अब देखो मैं इसको रिफ्रेश करके चेंज कर रहा हूँ, रिफ्रेश पे क्लिक किया, बटन पे चेंज हो गया। अब चेंज होने के बाद देखो ये वाला कॉलम 48 प्लस 92 आ गया आपका, ठीक है। यानी यहाँ पर सम कितना आ रहा है, 140 आ रहा है। आपको पता है इस शीट में यहाँ क्लिक करोगे तो यहाँ सम देखो कितना आ रहा है, 140 आ रहा है। तो आपको करना क्या है, जैसे इस ग्रिड की बात कर रहा हूँ, यहाँ गए तो यहाँ पर ये 44 प्लस 10 है, चलो ये तो बहुत आसान हो गया। यहाँ पर आ जाओ, जैसे ये 91 है और प्लस आपका 44 है, तो ये आपका कितना हुआ, 135 हो गया। तो करना क्या है, आपको सिंपल सा बैठना है और इस एक एक ग्रिड में जाके ना कुछ नहीं करना है, एक एक ग्रिड में पहले 30 दिन आपको यही करना है। हर ग्रिड में जाओ और हर ग्रिड का सम निकालो, ठीक है, कि रो में जैसे यहाँ 44 है, कॉलम में यहाँ 58 है, तो इसका मतलब हो गया कि आपको 58 प्लस 44 निकालने की जरूरत है, जो कि आपका 102 होता है, ठीक है। तो ये जो कोशिश करना है आपको कि बिना पेन उठाए हुए ये काम होना चाहिए, टाइम लगे लगने दो। मैंने आपको कितना टाइम दिया, 30 दिन का टाइम दिया। अब आपकी इच्छा अनुसार करना है, मेरा रिकमेंडेशन है कि इसको कम से कम दिन में एक बार तो ये पूरी शीट करनी है, ठीक है, एक बार दिन में कम से कम। और अगर आपके पास वक्त ज़्यादा है तो इससे बेहतर क्या है, एक बार और कर लेना। ये चीज़ें कोई पढ़ाता ही नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, इस पर काम ज़रूर करना, ये आपको बहुत आगे लेके जाएगा, ठीक है। ये ज़रूरी है। वैदिक मैथमेटिक्स आप कितना भी सीख लो, आपकी कैलकुलेशन वैसी ही रहेगी एग्जाम में, ठीक है। मैं वैदिक मैथमेटिक्स को अपोज नहीं कर रहा हूँ, बट आपके एग्जाम के लिए उसकी नीड नहीं है। आपको अपना एडिशन स्किल बेहतर करना है, वो भी 2 Digit Addition. तो इस ग्रिड को आपको करना कुछ नहीं है और सम कर लो। कोई भी डाउट हो रहा है, ज़्यादा दिमाग लगाने का मन नहीं कर रहा है कि मैं सही हूँ कि नहीं हूँ, यहाँ बगल में जाके जो है आपका, सॉरी, यहाँ क्लिक करके आप चेक कर लो, हर ग्रिड का सम यहाँ दिया होगा। तो ये उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा कि कैसे इसको इस्तेमाल करना है आपको, ठीक है। तो हर ग्रिड में जाइए और इस तरह से इसको इस्तेमाल करिए, ठीक है। तो मैंने आपको जैसा बोला कि ये आपकी फेज़ वन प्रैक्टिस के लिए है, ये आपका सिर्फ फेज़ वन के लिए है। फेज़ वन में आपको थर्टी डेज इसको करना है रेगुलर, इसमें गैप ना ही दो तो बेहतर है, और ये चीज़ तो आराम से कहीं भी हो सकती है, है ना, तो इसको मिस नहीं करना है, राइट, इसको फॉलो करना है। फिर आए तीस दिन पूरे हो गए, तीस दिन पूरे हो गए तो कहाँ आ गए हम लोग, फेज़ टू में आ गए। अब फेज़ टू में अगर आ गए तो फेज़ टू में अब आपको कहीं ना कहीं ये जानना है कि कैसे प्रैक्टिस करनी है। तो देखिए फेज़ टू के लिए आपके लिए अच्छा इंतजाम मैंने किया है कि फेज़ टू की जब आपको शुरुआत करनी है वो कैसे करनी है। फेज़ टू में आपको नंबर्स को सम करना है रो वाइज और कॉलम वाइज, सारे नंबर भरे हुए हैं, आपको इसको सम करना है, ठीक है, आपको इसको सम करना है और यहाँ लिखना है। जैसे इसको कॉलम को सम किया यहाँ लिखा, इस कॉलम को सम किया यहाँ लिखा, इस कॉलम को सम किया यहाँ लिखा, इस कॉलम को सम किया यहाँ लिखा, ठीक है, इस कॉलम को सम किया यहाँ लिखा, ठीक है। रेजिस्टेंस होगा, टाइम लगेगा, परेशान मत होना। फाइव बाई फाइव से मिनिमम शुरुआत करनी है, ठीक है। तो आप देखोगे हर रो को सम करोगे, हर कॉलम को सम करोगे, फिर आपको देखो यहाँ सारी रो मिल जाएंगी, यहाँ सारी कॉलम्स मिल जाएंगे।
यहाँ सारी रोज मिल जाएंगी, हर रो का सम। फिर इस पूरी रो का सम और इस पूरी कॉलम का सम भी बराबर होना चाहिए, तो वहां से भी आप टेस्ट कर सकते हो कि आप सही हो कि नहीं हो। तो आप करना क्या कि एक पेन और पेपर ले लेना, उसमें कुछ भी नहीं करना है, सारे नंबर उतार नहीं लेने हैं, आपको सिर्फ कॉलम वन का सम लिखना है, टोटल एक जगह नोट कर लेना, ठीक है। कॉलम टू का सम लिखना है, कॉलम थ्री का सम लिखना है, कॉलम फोर का सम लिखना है, कॉलम फाइव का सम, फाइनल सम लिखना है। ऐसे रो वन का सम, रो टू का सम, रो थ्री का सम, रो फोर का सम, रो फाइव का सम लिखना है, ठीक है। फिर आप क्या करना कि ये जो टोटल्स है ना कॉलम्स के, इनको भी ऐड कर लेना, और फिर आप टोटल्स आप रो के भी ऐड कर लेना और मैच कर लेना कि ये मैच कर रहा है कि नहीं। अगर नहीं मैच कर रहा तो मतलब कहीं गलत हो गया। पैनिक मत होना, मुश्किल होगी पर गिरना भी है और उठना भी है, डरना नहीं है, ठीक। answer बगल में है तो बगल में जाकर चेक कर लेना, बगल वाली सीट में यही सब कुछ लिखा हुआ है, नंबर सम करके लिखा हुआ है आपका। फाइव बाई सिक्स सपोज करो आपने किया, मास्टरी हो गई। जिस दिन लगा कि यार फाइव बाई फाइव तो अब मैं कर पा रहा हूं आसानी से, जब तक नहीं होगा फाइव बाई फाइव में मास्टरी, आगे नहीं बढ़ना है। फाइव बाई फाइव जिस दिन आपको लगा कि अब तो मैं आराम से कर पा रहा हूं, फिर कहाँ जाना है आपको, सिक्स बाई सिक्स में। देखो ये सिक्स बाई सिक्स भी बगल में आपके, यहाँ पर six rows six column, random data, please refresh. Refresh करते ही देखो डेटा रैंडमली बदल रहा है। कर तो करो प्रैक्टिस, एक एक सेट तो करो कम से कम डेली, ठीक है। सिक्स बाई सिक्स हो गया, सिक्स बाई सिक्स पे मास्टरी हो गई, पहुंच गए अगले लेवल पे सेवन बाई सेवन पे। कहाँ पहुंच गए फिर, सेवन बाई सेवन पे मास्टरी हो गई, एट बाई एट पे, ऐसे करके नाइन बाई नाइन तक आएगा। और देखो ये है आपका पिनेकल टेन बाई टेन, ठीक है, समझ रहे हो। करते रहना बस, यही मेरा कहना है आपसे कि इस चीज़ को लगातार आपको करते रहना है। अगर आपने बीच में छोड़ दिया, दस दिन करोगे जोश जोश में कि सर ने इतना तेज कैलकुलेट किया था, हमको भी वैसा बनना है, फिर ना क्या होगा, आपका डेडिकेशन कुछ दिनों बाद खत्म हो जाएगा। इसलिए मैं समझा रहा हूँ कि जो मैंने बातें बोली इसको बताने के पहले या बताने के बाद, उनका ध्यान रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपको वाकई में अपनी कैलकुलेशन सुधारनी है तो इसको स्किप मत करना। अगर आप ये स्किप करके प्रोसेस, फिर इंप्रूवमेंट में बहुत ज़्यादा गुंजाइश नहीं है। फिर जो ऐसे इंप्रूवमेंट्स हैं कि थोड़ा मेथडोलॉजिकल जो चेंज होता है आपका, कि आपके मेथड्स को चेंज करके आपकी कैलकुलेशन बदलना, वो तो हो जाएगा, वो मैं आगे के लेसन्स में आपको बताऊंगा। बट जो बेसिक डिपेंडेंसी है Addition की, उस लेवल की कैलकुलेशन आपकी नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको इसको अच्छे से फॉलो कहीं ना कहीं करने की ज़रूरत है। तो इस लेसन में इतना ही, ठीक है। तो अगले लेसन में हम बात करेंगे कुछ और Addition से, जो जैसे टू Digit Addition तो मास्टर हो गया, तो आगे क्या, इसके बारे में हम अगले लेसन में बात करेंगे। उसके पहले इस लेसन को बहुत अच्छे से समझने के पहले अगले लेसन पे जाना ही नहीं है, समझना है कि आपको करना क्या है। इन शीट्स को देखिए, आप अपना ज़रा टाइम निकालिएगा कि दस नंबर्स को सम करने में आपको कितना टाइम लगता है। अपना टारगेट सेट करिए कि कम से कम पंद्रह सेकंड तक लेके आते हैं। पंद्रह सेकंड जब हो जाएगा तब और कम करने की कोशिश करना, लेकिन पहले कम से कम फेजेस बनाओ कि चलो 20 सेकंड तक लाना है, फिर 15 सेकंड लाना है। कम से कम मैं कह रहा हूँ कि कितना इंप्रूवमेंट होगा एग्जाम तक वो तो आपके डेडिकेशन के ऊपर है, लेकिन जितना भी हो जाएगा ना आपको फ़ायदा करेगा, क्योंकि बाकी लोग तो काम ही नहीं करते इस पर, इस पर कोई काम नहीं करता। ये मैं जाके किसी को भी बता दूँ, लोग शुरू करके बंद कर देते हैं, पर मैं आपको ये समझा रहा हूँ, इसकी बहुत इंपॉर्टेंस है, ठीक है। और मैंने आपको रिजल्ट दिखा दिया है खुद कैलकुलेट करके, तो उम्मीद करता हूँ आप इसको अच्छे तरीके से फॉलो करेंगे। Thank you so much.